सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन तबाना ना भुलें रमायन कंदर अनेक बातें ऐसी हैं महराज कि रावन सिता को उठा कर ले गया हमारे इस रमायन में दिखातें कि रावन सिता को कंदे पर उठाता है और विमान में डाल देता है जबकि रावन ने तो सिता को हाथ तक नहीं लगाया था मर रावन ने तो सिता को हाथ तक नहीं लगाया क्योंकि Сित्ह तो अगनी देव को देती गई थी जब वनवाज जा रही थे बीचने के लिए। और अगनीदेव ने अपनी पुत्री अपनी च्हाया के रुप में देती इंसाथ जाने के लिए। रावन जरूर आया है और लक्षमन रेखा के बाहर खड़ा हुआ सिता से प्राथना करता है सिता से बंदना करता है कि सिता आप भुजनिय हैं मेरी प्राथना है कि जब तक आप मेरे उस लंका में नहीं जाएंगे तो मेरा उधार नहीं होगा मुझे मेरा संधार नहीं हो गया मुक्ति नहीं मिलेगी क्योंकि रावन कौन था मैं कुंट धाम के भगवान विष्णों के पहरेदार जय और विजियों में से एक थी उनको स्राफ मिला तो सिता ने कहा कि रावन मैं तेरे साथ चलूँगे लेकिन मेरी एक सर्थ है रावन ने कहा कि क्या सर्थ है सर्थ यह यहिकि में तेरे महल में नहीं रहुँगी तो सिता उनके मैं नहीं रही रावन चाहता तो कारगार में भी डाल सकता था रावन चाहता तो महल में भी बंदी बना कर रख सकता था रावन ने उसे असोक वाटिका में क्यों रखा पेड़ के नीचे ही क्यों रखा ना कोई बेड़िया डाली ना कुछ डाला सिरफ पेड़ के नीचे रखा असोक वाटिका में सिता को रखा है अपने महल से कहीं किलोमेटर दूर पन के अंदर जो असोक वाटिका थी और रावन तीन बार सिता से मिलने आया केवल तीन बार पूरी रमायन में रावन तीन बार सिता से मिलता है और जब भी तीन बार आया है अपनी पत्नी मंदोद्री के साथ आया है अकिला कभी मिलने नहीं आई हम लोग रावन का पुतला जलाते हैं हम लोग रावन को पुतला जलाकर खुब आनंद लेते हैं दसेरा मनात्मि माराज रावन तो घर-घर में है किस-किस के पुतले जलाओ रावन तो आज घर-घर में रावन बड़ा विद्वान था चारो वेदों के याता था करम कांडी ब्रह्मन था लेकिन रावन के पीछे की कहानी पर जाईए ना रावन को सराप मिला था कि साथ जनमों तक पिर्थिवी लोग पर रक्स स्कुल में जनम लोगे सनत कुमार ने सराप दिया था और उस सराप को काटने का एक ही उपाय था कि तीन जनम तक लगा अतार अगर भगवान से बैर रखोगे तो तुमहें तुमारी मुक्ती हो जाएगी साथ जनम जनम नहीं लेना पड़ेगा तीन जनम में मुक्ती हो जाएगी पहला जनम जया और विजे का जिनको सराप मिला था दूसरा जनम रावन और कुम्ब करन का था तो रावन उस्ष्राप के कारण अत्याचारी बना जिस इस्त्री को उठा कर ले गया जिस सित्ता को उठा कर ले गया कभी हाथ तक नहीं लगा है लेकिन आज के रावन ऐसे है माराज आप मैपूज नहीं हो एक बार को उठा के ले जाए तो वापिस ही नहीं आओगे माराज बलो हरे कृष्ण